Hello everyone, my name is Nadeem and you are watching my YouTube channel Academia. तो आज की इस वीडियो में हम अपना नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हमारी class seven chapter number eight a shirt in the market अभी कंटिन्यू है और इसका जो सेकंड सेकंड टॉपिक है वो है a cotton farmer in Kurnool. Kurnool एक प्लेस है, ठीक है, आंध्र प्रदेश में एक डिस्ट्रिक्ट है। तो वहाँ पर देखेंगे जो कॉटन फार्मर्स होते हैं, यानी कि जो फार्मर्स जो कि कॉटन की खेती करते हैं, तो उनकी क्या परिस्थितियाँ होती है, ठीक है, उनका कितना ज़्यादा बेनिफिट होता है, तो वो देखते हैं इस वाले टॉपिक के अंदर। तो यहाँ पर एक स्वप्ना नाम की एक लेडी हैं जो कि एक स्मॉल फार्मर हैं, ठीक है। A cotton farmer in Kurnool की बात कर रहे हैं हम। तो कॉटन कुछ इस तरीके से हो सकता है, ये देखिए इसकी ये रियल इमेज है और ये, ठीक है, ये कार्टूनिस्ट इमेज है। तो ये रियल इमेज देख सकते हैं आप। तो स्वप्ना एक लेडी हैं, ठीक है, ये लेडी हैं। तो ड्राइंग काफ़ी अच्छी नहीं है तो उसके लिए क्षमा प्रार्थी। <laughs> तो स्वप्न एक लेडी है जो कि एक स्मॉल फार्मर है कर्नूल में, आंध्र प्रदेश में, ठीक है। अब वो क्या करती है, उनका एक छोटा सा ज़मीन है, स्मॉल पीस ऑफ लैंड है, ठीक है, वहाँ पर वो कॉटन ग्रो करती है, यानी कि इस वाले एरिया में जो इनका खेत का एरिया है वहाँ पर ये कॉटन ग्रो करेंगी, ठीक है। कॉटन किस तरीके से होती है, वो इस तरीके से होती है, कॉटन बॉल जिनको हम बोलते हैं। तो the bolls of the cotton plant are ripe and some have already burst, यानी कि पूरी रेडी हो चुकी हैं, ठीक है, पिक करने के लिए। तो जो स्वप्न है वो क्या करेंगी, स्वप्न किस चीज़ में बिजी हो गई, पिकिंग कॉटन, यानी कि वो जो इसके ऊपर जो कॉटन बॉल है, जिस इसके अंदर जो कॉटन है वो निकालने में जो है वो बिजी हो गई है, यानी कि उनका जो वर्क है वो शुरू हो गया है, ठीक है। The bolls which carry the cotton in them, और ये जो कॉटन बॉल्स होती है इसके अंदर कॉटन होता है, तो कॉटन को निकालना एक टफ कार्य होता है। और ऐसा नहीं होता कि सारी की सारी जो कॉटन बॉल्स है एक ही साथ खुल जाएं, एक ही साथ बर्स्ट हो जाएं। कुछ कॉटन बॉल पहले बर्स्ट होती है, कुछ कॉटन बॉल्स बाद में बर्स्ट होती है, और कुछ आ, कुछ कॉटन बॉल्स है उसके बाद बर्स्ट होती है। तो जो स्वप्न है उसको काफ़ी दिन लग जाते हैं, यानी कि जो कॉटन बॉल्स बर्स्ट होंगी, जो ओपन होंगी, उन वहाँ से कॉटन निकाल लिया जाएगा, फिर वेट करना पड़ेगा अगले दिन का, फिर कुछ कॉटन बॉल्स जो है बर्स्ट होंगी, फिर वहाँ से कॉटन निकाला जाएगा। तो इस तरीके से जब डेली डेली काम करेंगे तो सेवरल डेज लग जाते हैं हार्वेस्टिंग करने में इन कॉटन्स की, ठीक है। अभी तक क्या समझ में आया? स्वप्न जो कि एक स्मॉल फार्मर है कर्नूल के, वहाँ पे जो कॉटन उगाती हैं, अपने एक छोटा सा उनका लैंड है, लैंड एरिया है, ठीक है, और वहाँ पर जो उन्हें काफ़ी टाइम लगता है क्योंकि जो कॉटन बॉल्स है वो बस्ट होने में काफ़ी दिन लगाती है, ठीक है। तो वो पिक करती है कॉटन, कौन? स्वप्ना। तो वो इन चीज़ों में बिजी है। उसके बाद जब कॉटन कलेक्ट हो जाता है, जब वो पूरे का पूरे जो उनकी खेती की जो ज़मीन है वहाँ पर पूरा कॉटन इकट्ठा कर लेते हैं, कलेक्ट कर लेती है, फिर वो उसको मार्केट में सेल करने नहीं जाती। अब आप बोलेंगे कि भाई ये जो कॉटन था ये उगाए क्यों था, जब इस तरीके की जो मार्केट्स होती है वहाँ पर सेल नहीं करना होता, बेचना नहीं हो हुआ, तो फिर ये कॉटन उगाए क्यों? तो इसके पीछे एक कहानी है, वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। क्या कि कौन कौन से जो फैक्टर्स हैं जो इन जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं उनको अफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो वो क्या करती है, जो कॉटन जो कलेक्ट किया है सारा का सारा अपनी खेती की ज़मीन से, तो वो कर, कर्नूल की जो कॉटन मार्केट होती है जहाँ पर उसको बेच सकती थी, लेकिन वहाँ पर वो जाती नहीं है। तो स्वप्ना कहाँ जाती है, स्वप्ना अपने हस्बैंड के साथ जो वहाँ के लोकल ट्रेडर होते हैं, यानी कि जो कर्नूल के जो लोकल ट्रेडर है, उनके एरिया के जो लोकल ट्रेडर्स होते हैं, वो वहाँ पर जाती है और जितनी भी अपनी हार्वेस्ट है वो उन लोकल ट्रेडर्स को बेच देती है। अब आप बोलेंगे कि भाई जब मार्केट है तो मार्केट में जाके क्यों नहीं बेचा, ट्रेडर के पास क्यों गई? तो उसके पीछे भी एक रीज़न है, उसके पीछे रीज़न क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। तो जब क्रॉपिंग सीजन जब शुरू हुआ था, यानी कि कॉटन की जब खेती लगानी शुरू होती है, जब शुरुआती दिन होते हैं, तो उसमें स्वप्ना को क्या करना पड़ता है, स्वप्ना को पैसे बोरो करने पड़ते हैं, यानी कि स्वप्ना को ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ उधार मांगने पड़ते हैं। अब वो उधार क्यों मांगने पड़ते हैं, क्योंकि जो कॉटन की खेती होती है उसमें काफ़ी ज़्यादा इनपुट्स लगते हैं, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इनपुट्स लगते हैं, जैसे फर्टिलाइजर्स लगते हैं, पेस्टिसाइड्स लगते हैं, ठीक है। और ये जितने भी सीड्स होते हैं, फर्टिलाइजर्स होते हैं, पेस्टिसाइड्स होते हैं, जब तक ये नहीं लगाएंगे तब तक कॉटन की खेती अच्छी तरीके से नहीं होगी। अब इन चीज़ों को खरीदने के लिए पैसे चाहिए होते हैं, अब पैसे होते नहीं हैं, तो जो फार्मर्स होते हैं, जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं, वो पैसे पहले उधार ले लेते हैं, ठीक है। तो उधार किससे लेते हैं, वही लोकल ट्रेडर्स से। तो जो स्वप्ना थी, स्वप्ना ने लोकल ट्रेडर से ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो है उधार लिए थे, यानी कि बोरो किए थे, और उसके ऊपर काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट वो देते हैं, यानी कि जो बैंक से जो लोन लेते हैं उस पर कम इंटरेस्ट रेट लगता है, लेकिन जो लोकल ट्रेडर्स होते हैं वो थोड़ा हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करते हैं, ठीक है। तो वो क्या क्या खरीदेंगी, सीड्स खरीदेंगी स्वप्ना, फर्टिलाइजर्स खरीदेंगी, पेस्टिसाइड्स खरीदेंगी, ताकि वो अपने कॉटन की खेती को कल्टीवेट कर सकें, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, जब वो लोकल ट्रेडर के पास गई तो उन्होंने एक और प्रोमिस लिया उनसे, एक और प्रोमिस क्या लिया स्वप्न से कि आपकी जितनी भी खेती होगी, यानी कि आप जितना भी कॉटन जो है, अ, कल्टीवेट करेंगी, तो उसको जो है सिर्फ आप मुझको ही बेचना, यानी कि जितना भी आप सेल करोगी, जो भी सेल करोगी वो मुझको सेल करना, मार्केट में सेल मत करना, ठीक है। ये क्या थी, एक कंडीशन थी लोन को देने के लिए। तो स्वप्न इसमें भी एग्री हो जाती है कि भाई अभी तो मेरे पास कुछ भी नहीं है, अ, खेती कैसे होगी, तो वो एग्री कर जाती हैं। तो वो क्या करती हैं, वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ लेती हैं, सीड्स लाती हैं, फर्टिलाइजर्स लाती हैं, पेस्टिसाइड्स लाती हैं, वो सारी की सारी चीज़ें अपनी जो है खेती में इस्तेमाल करती हैं। और जब उनके पूरे का पूरा जब कॉटन कलेक्ट हो जाता है तो वो सीधा लोकल ट्रेडर जो होते हैं उनके पास जाती है और उनको क्या करती है, सारी की सारी चीज़ें बेच देती हैं, ठीक है। So the local trader made Swapna agree to another condition, he made her promise to sell all her cotton to him. वो सारी की सारी जो अपनी कॉटन है वो लोकल ट्रेडर को बेच देती है, ठीक है। वो इसलिए बेचती है क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कल्टीवेशन ऑफ कॉटन, जो कॉटन की जो कल्टीवेशन होती है, खेती होती है, उसमें कई काफ़ी हाई लेवल के इनपुट्स चाहिए होते हैं, जैसे फर्टिलाइजर्स डलते हैं, पेस्टिसाइड्स डलते हैं, ठीक है। तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं। तो जो फार्मर्स होते हैं वो क्या करते हैं, farmers have to incur heavy expenses on account of these. अब जो कॉटन की खेती होती है वो अपने आप में ही एक्सपेंसिव होती है, ठीक है। तो जो है फार्मर्स क्या करते हैं, लोन लेते हैं।
So the small farmers need to borrow money, borrow money to meet these expenses. जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं सीड्स के, फर्टिलाइजर्स के, पेस्टिसाइड्स के, ये उधार के पैसों पे ही हो पाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो ट्रेडर है वो क्या करते हैं, ट्रेडर यहाँ पर थोड़ा सा इनका शोषण भी करते हैं। किस बेस पर कि भाई हाई इंटरेस्ट रेट लेंगे, ठीक है, आप जो है हमको सस्ते रेट में बेचना, और उसके बाद जो है आपको सारा का सारा जो, अ, आपका प्रोडक्ट है या फिर कॉटन है वो हमको ही बेच सकते हैं, तो कुछ कंडीशंस लगा देते हैं। तो इस तरीके से क्या करते हैं जो ट्रेडर्स हैं वो शोषण भी करते हैं स्मॉल फार्मर्स का। अब यहाँ पर आप देखिए कि at the traders yard, trader का जो यार्ड था, टू ऑफ हिज मैन, जो उसके दो हेल्पर थे, किसके, ट्रेडर के जो दो हेल्पर थे, वो क्या करते हैं, weigh the bags of cotton, cotton के जितने भी बैग होते हैं उसको जो है देखते हैं, उसको वेट करते हैं, ठीक है, at a price of 1500 per quintal. अब वो क्या करते हैं, 1500 पर क्विंटल के हिसाब से वो खरीद लेते हैं। तो कॉटन का कितना हुआ, 6000 रुपीज, तो 6000 रुपये का वहां पर कॉटन बेचा गया, ठीक है। लेकिन जो ट्रेडर था उन्होंने क्या किया, 3000 रुपये उसमें से माइनस कर दिया। अब 3000 रुपये माइनस क्यों किए, क्योंकि उन्होंने जो है लोन दिया था। अब स्वप्ना ने तो 2500 रुपीज लिए थे, ठीक है, और क्योंकि हाई इंटरेस्ट रेट पे लिए थे 2500, तो उनको 3000 रुपये उसके चुकाने पड़े कि भाई आपका जो लोन लिया था आपके 3000 रुपये बन गए, और जितनी भी कॉटन मेरी 4 महीने की जो मेहनत थी उसमें से 6000 में से 3000 कटकर 3000 रुपये किसके हाथ में आए, स्वप्ना के हाथ में आए। तो 4 महीने की मेहनत, 4 मंथ की जो उनकी कमाई थी वो कि, कितनी थी, सिर्फ 3000 रुपये। तो इस तरीके से जो है शोषण होता है किसका, स्मॉल फार्मर्स का। The trader deducts 3000 पर for repayment of loan and interest and pay Swapna 3000। अब स्वप्ना को यहाँ पर थोड़ा दुख होता है। स्वप्ना कहती है कि ओनली 3000, कि सिर्फ 3000 रुपये। ट्रेडर कहते हैं कि जो कॉटन है वो बहुत ही ज़्यादा चीप, बहुत ही ज़्यादा सस्ती सेल हो रही है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा कम पैसों की वो सेल की जा रही है, बेची जा रही है। There is lot of cotton, market के अंदर अगर आप जाओगे तो बहुत सारी कॉटन है, और जब डिमांड, अ, जो सप्लाई होती है वो ज़्यादा हो जाती है किसी प्रोडक्ट की, तो उसके जो पैसे होते हैं वो कम हो जाते हैं, वो लो रेट पर जाती है। तो वो कहते हैं, कौन ट्रेडर कहते हैं कि मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा कॉटन है, तो कॉटन को जो है इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता, वो चीप बिक रहा है, बहुत ही ज़्यादा सस्ता बिक रहा है। तो स्वप्ना अपना दुख बताती है कि I have toiled so hard for 4 months, यानी कि पा-, 4 महीने उनको लग गए, इतना ज़्यादा उन्होंने हार्ड वर्क किया इस कॉटन को ग्रो करने में, इस कॉटन को उगाने में। और वो कहती है कि देखिए कॉटन कितना ज़्यादा क्लीन है, कितना ज़्यादा फाइन हुआ है, उसकी जो क्वालिटी है बहुत ही अच्छी है इस टाइम, और I had hope to get a much better price, इसलिए मैं चाहती हूँ कि मेरे को जो है थोड़ी अच्छा प्राइस मिले जो भी मैंने कॉटन उगाई है। तो जो ट्रेडर है वो भी अपनी बात कहते हैं कि अम्मा I am giving you the good price, मैं आपको जो है काफ़ी अच्छे पैसे दे रहा हूँ, और आप अगर दूसरे ट्रेडर्स के पास जाओगे तो वो 3000 रुपये यानी कि जैसे मैंने आपको बताया था फिफ्टीन हंड्रेड पर क्विंटल के हिसाब से भी नहीं वो ले रहे हैं, ठीक है। So you can check at Kurnool market. जो ट्रेडर होते हैं वो कहते हैं कि आप जो है जाकर कर्नूल की जो मार्केट है वहाँ पर अलग-अलग ट्रेडर से बात कर सकती हैं और उनसे पूछ सकती है कि कितना प्राइस चल रहा है, मैं तो आपको फिर भी अच्छा प्राइस दे रहा हूँ। If you do not believe me, तो ट्रेडर कहता है अगर आपको ऊपर मेरे ऊपर विश्वास नहीं है तो आप दूसरे लोगों से पूछ सकती है। तो जो स्वप्ना होती है वो थोड़ी डर जाती है, वो कहती है कि don't be angry, how can I doubt you, मैं तो आपके ऊपर कुछ भी डाउट नहीं कर सकती, आप बस गुस्सा मत होइए, ठीक है। I had only hoped that we would earn enough from the cotton crop to last us few months. तो वो कहती है कि जो हमने खेती की है तो उसके उस उससे हमको अच्छा प्राइस मिल जाता, बस यही मैं होप कर रही थी, ठीक है। तो वो अपना दुख बताती है। तो यहाँ पर क्या होता है कि Swapna knows that cotton will sell at least eighteen hundred per quintal, यानी कि स्वप्ना ये जानती थी कि अगर वो मार्केट में जाती हैं, अगर मार्केट में अपना क्रॉप बेच, जो क्रॉप है कॉटन की वो बेचेंगे तो उनको एटीन हंड्रेड पर क्विंटल के हिसाब से मिलेगा, लेकिन उन्होंने ट्रेडर को बेचा है तो ट्रेडर ने फिफ्टीन हंड्रेड पर क्विंटल के हिसाब से खरीदा है। तो यहाँ पर देखिए थ्री हंड्रेड का उनको नुकसान हो रहा है, लेकिन वो कुछ कर नहीं सकती क्योंकि उन्होंने लोन लिया था, ठीक है, पहले लोन लिया था जब जो कल्टीवेशन था उसको शुरू किया था। So she doesn't argue further, वो जो है आर्ग्यू नहीं कर सकती ट्रेडर से। अब वो आर्ग्यू क्यों नहीं कर सकती, उसके पीछे का जो रीज़न है वो ये है। अब उसका रीज़न, उसके पीछे का रीज़न भी काफ़ी बड़ा है कि जो ट्रेडर है वो एक पावरफुल मैन है in the village and farmers have to depend on him. अब ये जो लाइन यहाँ पर लिखी गई है ना, डिपेंड ऑन हिम, तो जितने भी स्मॉल फार्मर्स होते हैं वो थोड़े पुअर होते हैं, ठीक है, पुअर फार्मर होते हैं, तो उनको पैसों की जरूरत पड़ती है। अब पैसों की जरूरत ये नहीं कि सिर्फ एग्रीकल्चर की जो एक्टिविटी करेंगे उसी में पैसों की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि उनकी जो हेल्थ होती है वो भी कई बार ख़राब हो जाती है, उनके बच्चों की जो हेल्थ होती है वो भी कई बार ख़राब हो जाती है, कुछ इमरजेंसी पैसों की नीड पड़ जाती है या बच्चों की फ़ीस की ज़रूरत पड़ जाती है। तो इमरजेंसी सिचुएशन में ये जो ट्रेडर्स होते हैं ये काम आ जाते हैं किसके, जो छोटे छोटे फार्मर्स होते हैं, उनको पैसे दे देते हैं उधार और हाई इंटरेस्ट रेट पर उनसे चार्ज कर लेते हैं। तो जो है ट्रेडर का भी फ़ायदा हो जाता है और उस टाइम पर इमरजेंसी की सिचुएशन में फार्मर को भी पैसे मिल जाते हैं। तो फार्मर्स जो है इसलिए उनसे आर्ग्यू नहीं करते, ठीक है। जो ट्रेडर्स होते हैं वो पावरफुल होते हैं और जो फार्मर्स होते हैं उनके ऊपर डिपेंड होते हैं लोन के लिए, सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर के लिए नहीं, कभी-कभी बीमारी हो जाती है, बच्चों की स्कूल फीस, ये सारे के सारी जितनी भी एक्सीजेंसीज होती है उनके लिए भी ट्रेडर काम आते हैं। So there are times there are times in the year when there is no work. और कई बार क्या होता है जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं उनके उनके पास तीन महीने का, चार महीने का, पाँच महीने तक काम भी नहीं होता। तो जब काम नहीं होता तो वो पैसे भी नहीं कमाते, तो उनकी कोई इनकम भी नहीं होती फार्मर्स की, ठीक है। तो उनको फिर दोबारा पैसे उधार मांगने पड़ते हैं अपने सर्वाइवल के लिए कि भाई जो खाना पीना ये चलता रहे, तो वो दोबारा ट्रेडर्स के पास जाते हैं, ट्रेडर्स फिर दोबारा उनको पैसे देते हैं उनके सर्वाइवल के लिए, उनको खाने पीने के लिए। तो ट्रेडर जो है इसलिए वहाँ पर पावरफुल होते हैं, ठीक है। I hope कि आपको ये थोड़ा सा समझ में आया है। Swapna's earning from cotton cultivation is barely more than what she might have earned as a wage labourer. यहाँ पे बताया गया कि वो जो कॉटन का जो उन्होंने कल्टीवेशन किया है एज अ फार्मर, तो जब वो वेज लेबरर का काम करती थी तब भी उतने ही पैसे कमा लेती थी, अब वो एज अ Cotton Farmer की तरह काम कर रही है तब भी बस थोड़े से ही ज़्यादा पैसे कमाए हैं, ठीक है। तो वो बताते हैं यहाँ पर कंपेरिजन।
आई होप का आपको यहाँ पर ये टॉपिक जो है समझ में आया है कि जो Cotton Farmers होते हैं उनको किस किस कंडीशन से निकलना पड़ता है। और फार्मर की सबसे बड़ा जो चैलेंज होता है वो यही होता है, लोन से रिलेटेड जितने भी इश्यूज होते हैं और जो हाई इंटरेस्ट रेट पर उनको जो है पैसे बाद में चुकाने पड़ते हैं, तो वो उसी साइकिल में फंस जाते हैं, ठीक है। और कई बार जो है क्रॉप खराब हो जाती है, क्रॉप सही से नहीं बिकती, तो वो जो है, अ, पॉवर्टी लाइन के भी नीचे चले जाते हैं और उनके ऊपर जो है लोन वगैरह भी बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। तो ये जो है बहुत ज़्यादा इसी वजह से जो फार्मर्स है वो बाद में सुसाइड वगैरह भी करते हैं, तो जो, जो कि काफ़ी दुखद है, ठीक है। तो आई होप कि आपको Cotton Farmer के बारे में समझ में आया है कि जो एक शर्ट होती है, शर्ट का जो फर्स्ट स्टेप होता है कॉटन को ग्रो करना, उसमें जो फार्मर्स है, जो प्लेयर्स हैं, यहाँ पर प्लेयर कौन है, यहाँ पर प्लेयर है प्रोड्यूसर, और प्रोड्यूसर कौन है, प्रोड्यूसर है फार्मर। तो जो फर्स्ट प्लेयर है, सबसे पहला जो प्लेयर है एक शर्ट को बनने के लिए, तो फार्मर से जो है कहानी शुरू हो जाती है। तो फार्मर की कंडीशन आप देख सकते हैं और बाकी जितने भी प्लेयर्स आएंगे उनकी भी हम कंडीशन बाद में देखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much for being here. Have a good day ahead. Bye bye.